मेरा नाम है अंड्राक सिंग मैं आपको प्राहूंगा है इंडेन पॉलेटी भारदी राजवेवस्ता एक बार फिर अपने यूटूब चैनल फूचर गोल में बहुत-बहुत स्वागत है एक कदम सफलता कर जो आपको ले जाएगा आपकी मन्विल यह है मैंने पिछले लेक् फिर नागिता कैसे क्य मिलती है और फिर मैंने वितलाया था कि कैसे क्या लुड़ मैंने आपके साथ पुरा विजबर के लिंट्स करूंगा उसी नाजिक्ता से रिलेटीड ही एक प्रवासी भारती एन आराइए प्रवासी भारती एन आराइए और एक होता है OCI Overseas Citizens of Indian ठीक है यह होता है इसका फॉर्वासी भारती कौन होते हैं और आराइए और आराइए कौन से होते हैं तो इन आराइए कौन से होते हैं इन राइए वो व्यक्त होते हैं जो भारत की निमासित होते हैं लेकिन एक कलेंडर वर्स में 6 वर्स जो है बाहर रहते हैं 6 माँ जो बाहर रहते हैं एक कलेंडर वर्स में 6 माँ बाहर रहते हैं ठीक है तो वो पहले हमें बात करता हूँ आप प्रवासि भारती दिवस तो जो कोई वेक्ति है जैसे मालो ठीक है वो बाहर कोई बिजनेस करने गया ठीक है या कहीं पढ़ने गया ठीक है मतलब आप समझ लेजे 183 दिन 183 दिन जो बाहर रहेगा ठीक है वो किसके अंडर में आएगा NRI कहलाएगा कोई भी वेक्त अगर भारत को छोड़ करके वो कहीं अगर विरेश में 183 दिनों तक रह रहा है तो किसके अंडर में आएगा तो NRI नौन रेजेंट इंडियन आपरवासी भारती ठीक है अब दूसरा एक है भारत वंसी भारती मूल के वेक्त मतलब परसंस ऑफ इंडियन और ठीक है तो यह क्या है मतलब यह जो लोग है य यह जो बाबा दादी नाना वा नानी यह लोग और रहने थे जह भारत के रहने वाले थे लेकिन आब इस समय jlov कहां रहने हैं मतलब उनके लड़के बच्चें हैं वह आप बाहर विदेश हूं मेरे रहे लेकिन उनकी जो अगर देखा जाने विदेश में रह रहने हैं मुस लेकिन इस समय जो वह वेक्ति हैं वह बाहर रह रहे हैं तो इसके लिए क्या क्या गया इसके लिए कुछ करने के लिए एक भारत सर्कार ने एक कमेटी बनाई ठीक है और उसमें बताया गया कि दोहरी नाइकता दिया जाए इन लोगों को एक कारड इस्यों जारी क्या घविए ठीक है तो इसकी बिश्ण में भी बताएंगी पहले हम देखते हैं ओसी आइज तो ओर सी ज्य जेए तो समुद्री पारिनागे कहला जाते हैं तो समुद्री पारिनागी जो थे हैं तो 2005 में दो हजार पांच यह बने थी उसके बाद यह इसके अलग प्रावधान थे और PIO के अलग प्रावधान थे ठीक है? इससी जुड़ी सिवा सरते जो थी वो अलग थी PIO की और OCI की सिवा सरते अलग थी लेकिन 2015 Year 2015 में क्या किया गया? PIO और OCI को दोनों को मिक्स कर दिया गया, दोनों को मिला दिया गया, ठीक है? तो इसके लिए एक जो है कि एक कि लच्च मिमल सिंद्वी कि 2003 में कि ना गया तो बारह सरकार से कहा गया कि इन लोगों को क्या है? दोगरी राजिकता दी जाए एक कार्ट जारिक किया जाए इन के लिए ठीक है? तो तो वो लोग जो है भारत में आए ये और भारत में अपना इंवेस्टमेंट करेंगे ठीक है? जिससे फैदा कि गॉर्ण्मेंट आफ इंडिया गोगा तो कौन कौन से इन को लाब मिलेंगे? तो सामाजी तो कौन से वेक्त भारत कौन से भारत मुल के वेक्त जो है? उनको कौन से लाब मिलेगा? सामाजी खेत्र में भाग ले सकते हैं ठीक है? आर्थि खेत्र में मतलब कोई भी अपना इंवेस्टमेंट कर सकते हैं कि जब इंबेस्टमेंट करें गए डॉलर की रूप में तो हमाएं देश को क्या होगा प्रॉफिट होगा फिर बाग की जांतों धार्मिक छेत्र में भाग ले सकते हैं हैं धार्मिक छेत्र कोई प्रतिवन्द नहीं कि आप धार्मिक भाग नहीं लेकिन एक चीज़ आप याद रखना प्रसासनिक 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 और राजनीति इन में आप भाग नहीं ले सकते हैं ठीक है प्रसासनिक और राजनीतिक में इसमें आप गौएं पूरी तरीके से पृतिबंद है आप इसमें भाग नहीं ले सकते हैं आप सामाज इखक्री भाग लीजिए आप offices समें भाग लीजिए आप धार मीच़ेओ भाग Rom तो इस प्रकार से भारा सरकार ने सोला सोला देशों के जो नागरिक थे उनको जो है डूर सिटीजन सब जिया गया ठीक है दोहरी नागरिक तक जी जाई तो उसमें से कौन-कौन से कंट्री थे तो अमेरिका था अमेरिका था बिटेन था स्यूडन था निजिलाइन था नॉर्वे था इस प्रकार से सोला देश थे जिन्हें कहक दिया गया डूर सिटीजन सिप दिया गया यहां पर बाबा दादीन आना तो यह रह रहे थे भारत में लेकिन तो इसमें वे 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 वह कहां रह रहते हैं अमेरिका बेटेन शूडन निजिलाइन अनौर्वे में तो उन लोग का क्या दिया गया डूबर सिटीजन सी पे कार्ड इसू जारी किया गया तो उनको कौन-क इतिक छेत्र में भाग नहीं ले सकते थे और जो मैंने आपको बताया कि OCI जो था पहले दोजार पात में अलग था समुद्री पारी नागिक जो कहलाते थे वो अलग था दोजार पात में लेकिन 2015 में क्या हुआ PIO को और OCI को दोनों को मिक्स कर दिया गया ठीक है अब यहां से एक कोशन पूछा जा सकता है कि जो नागिक्ता है वो किस सूची का विशय है यह most important question पूछ सकता है आपके बंडे एक्जाम में कि नागिक्ता जो है नागिक्ता किस सूची का विशय है तो आपको मैंने बताया था संग सूची राज सूची और समवर्ती सूची फिर मैंने आपको बताया था संग सूची में कितने विशय है तो 97 विशय है जो बढ़कर कितने हो गए 100 विशय हो गए फिर मैंने आपको बताया था राज सूच मेंं पुरी सूची आपके साथ डिसकस किया था तो वही जो नाईत्ता है वो किस सूची में है तो यहां से question बन सकता है तो आपको क्या अतना है संघर में कहां पर है तो संघर शूची मतलब है नाउटता से जितने भी वह प्रावधानओं गया कहां पे संघर सूची डिसी डिसाइड गेर धीक है संघर सूची में दिया हो cinn आगे था एक बाग फिर से मैं आप पुरिवाइश करवाद हूँ कि आप प्रवासी भारती एन आर आई मतलब एन आर आई का फुल फॉर्म होता है नौड इसे एंट इंडियन्स तो जो लोग यहां पर रह रहे थे लेकिन वो एक कैलेंडर वर्स में मतलब 6 जो मां है वो बाहर रहते हैं अमेरिका सी उडन नौर्वे कहीं पर भी ठीक है तो वो किस उद्धे से रह रहे हैं वाइपार करने के उद्धे से या पठाई करने के उद्धे से या अपना कुछ बिजनेस चलाने के उद्धे से कुछ भी कर रहा हूं लेकिन वो जो है भाहर रहते हैं, मतलब 183 दिन, ठीक है, फिर मैंने आपको दूसरा बताया, आपको PIO, मतलब persons of Indian citizens, स्वारी, person of Indian origin, ठीक है, तो भारत वन सी भारती मूल के मतलब जो उनके पीड़ी दर पीड़ी भारत में रह रह रहे हैं, लेकिन आप वो भारत में नहीं रह रहे हैं, आप ज एक पक पर चैनित हुए हैं, ठीक है, तो मतलब उनके बाबा, दादी, नानी, नाना वो लोग रहने वाले तो यहां इंडियन्स के थे, लेकिन आप वो लोग कहां रह रहे हैं, विदेश में रह रहे हैं, ठीक है, तो लोगों को वहां की नाजिक्ता है में चुकी भी, ठीक ठीक है, किसलिए दे गई, कि कम से कम अपना भी प्रॉफिट हो सके, क्योंकि वो लोग जब बाहर से आएंगे अपने इंडियन में, तो कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करेंगे, जब वो इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो फाइदा किसका होगा, फाइदा होगा, गवर् गए विलायने, नौर्वेते, इस तरीके से तमाम 16 डेक्री से थे, लेकिन उनके आगे, एक उनके आगे समस्य थी कि वो लोग कहां-चाह भाग ले सकते हैं, केवल सामाधी, चेत्र में, आरथिक चेत्र में, और धार्मिक चेत्र में, ठीक है, लेकिन प्रसाःनीतिक चेत्र में भाग नहीं ले सकते हैं फिर मैंने बताया तो जो है 2015 में इसको सामिल कर लिया गया है पहले अलग लग से वाप देती आप जो क्या है एक ही विवस्था है विसके आद मैंने आपको बताया तो नागिर्टा का प्रावधान किस सूची में दिया हुआ है तो कोस्टन बन सकत अब यहां तक अगर आपको कोई दिक्कत हो यहां तक अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप के लिए मैं सदेवत अत्पर हूँ आप कमेंट बॉक्स में लिखिया मैं तुरंद उसका एंसर दूंगा और इससे जो रिलेटेड जो कोशन्स हैं वह मैं अगले वाले लेकिन पढ़ते रहें क्योंकि पढ़ाय जो है लॉक्डाउन के साथ मत बंग करियें ठीक है तो यहीं पर अपना सवाब करता हूं लेक्चर एक नए वीडियो के साथ कर मिलते हैं जैहिं जैभर्व